नमस्कार मित्रों, मेरे YouTube channel में आपका स्वागत है। आज मैं आपको पेशाब में जलन के लिए एक घरेलू इलाज बताती हूँ। मित्रों, हमें कई बार गर्म चीज़ें खाने से या कोई अंग्रेजी दवाइयाँ लेने से पेशाब में जलन हो जाती है, जिससे बहुत ही असहनीय पीड़ा होती है। आज मैं आपको केवल तीन खुराक में पेशाब की जलन से छुटकारा दिला दूंगी। इसके लिए आपको दो चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी, जो आपकी रसोई में ही मिल जाएंगी। ये इलाज रामबाण है, इसको एक बार ज़रूर आजमाएं, इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है। आपको चाहिए धनिया पाउडर। ये धनिया पाउडर है, ये धनिया है, साबुत धनिया ही लाएं। बाज़ार से साबुत धनिया लाकर इसका पाउडर बना लें। पाउडर बना बनाया न लाएं, बाज़ार में कई तरह के केमिकल मिला देते हैं, इसलिए वो ज़्यादा काम नहीं करते हैं। आप साबुत धनिया ला के घर में मिक्सी में पीस लें। और मिश्री, जितना धनिया उतनी ही मिश्री लें, बराबर की मात्रा में मिलानी है। धनिया पाउडर और मिश्री दोनों को पीस लें। इस तरह ये धनिया मैंने पीस लिया है, इस तरह पीस लें और मिश्री को भी पीस लें, फिर इस तरह का पाउडर बन जाएगा। इस तरह धनिया मिश्री मिला के ये पाउडर बन जाएगा। इसको अच्छी तरह मिला लें, दोनों चीज़ बराबर होनी चाहिए। धनिया और मिश्री बराबर मिला करके इस तरह से दवाई बना लें। ये आपकी पेशाब की जलन की दवाई तैयार है। इस दवाई को आपको कैसे लेनी है, इस दवाई को इतनी एक चम्मच भर के खाली पेट दिन में तीन बार लेनी है ठंडे पानी से। इतनी मात्रा लेनी है करीब। और अगर आपके बहुत ज़्यादा जलन है तो आप चार या पांच बार भी ले सकते हैं। इतना ध्यान रहे कि जब दवाई लें पेट थोड़ा खाली हो, भरे पेट पे दवाई काम कम करती है, इसलिए सुबह तो बिल्कुल खाली पेट ले लें, फिर दो दो घंटे के बाद लें, खाना खा के दो घंटे बाद ले लें, फिर खाना खा के दो घंटे बाद ले लें। इस प्रकार दिन में तीन बार तो अवश्य लें। अगर बहुत ज़्यादा परेशानी है तो चार या पांच बार आप ले सकते हैं।
आप देखोगे आपका पेशाब की जलन बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। एक दिन में ही आधे से ज़्यादा फ़ायदा पड़ जाएगा और तीन दिन में तो बिल्कुल ही ख़त्म हो जाएगी। आप ये एक बार ज़रूर आजमाएं। अगर आप डॉक्टर के जाओगे तो आपको कई तरह के टेस्ट बताएगा, फिर इलाज करेगा, फिर उन दवाइयों का साइड इफ़ेक्ट भी होगा। एक बीमारी को मिटाएंगी, दूसरी बीमारी चालू करेंगी। इसलिए ये दस देसी घरेलू नुस्खे बहुत अच्छे रहते हैं। आप एक बार ज़रूर आजमाएं। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद।